Hello friends, Excel Ankush advance Excel के सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं शेप्स और डिफरेंट ऑप्शंस के टेक्निक्स, जिसको हम कैसे अरेंज कर सकते हैं, कैसे हम सीक्वेंस करेंगे, गैपिंग कैसे अरेंज करेंगे, हाइट कैसे सेट करेंगे, बॉटम वाइज आपको सेट करना है, लेफ्ट के अकॉर्डिंग, राइट के अकॉर्डिंग। तो बहुत सारे वेरियस ऑप्शंस और टेक्निक्स हम सीखने वाले हैं, जिसमें हम आज शेप्स को बहुत ही बेहतरीन तरीके से अरेंज और उसको सेट करना सीखेंगे, ताकि सबका सीक्वेंस जो है वो प्रॉपर रहे, अरेंजमेंट जो है वो प्रॉपर रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट किए। तो सबसे पहले मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि इंसर्ट में शेप्स को कैसे बनाना है। तो मैं सिंपली आपको कुछ शेप्स बताऊंगा बनाना और उसको कैसे सेट करेंगे उसके बेसिस पे हम सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा, जैसे सपोज मान लीजिए कि आप कोई चेकबॉक्स बना रहे हैं, तो मैं सिंपली यहाँ पे जाऊँगा, एक छोटा सा बॉक्स लूँगा और मैं सिंपली यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स ड्रॉ कर दूंगा। इसका जो मैं कलर है वो वाइट कर दूंगा और आउटलाइन जो है वो मैं ब्लैक कर दूंगा, जिसको मैं थोड़ा सा मोटा करूंगा, विड्थ को मैं थोड़ा सा क्या करूंगा, इंक्रीज कर दूंगा। तो इस तरह से मैंने सिंपली क्या किया, एक चेक बॉक्स बनाया हुआ है। ओके, ये जो लाइनिंग्स है इसकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मैं ग्रिड लाइन को ऑफ कर देता हूँ। चलिए, तो मैंने यहाँ पे एक चेक बॉक्स बना लिया। अब इसी चेकबॉक्स को मुझे क्या चाहिए, मल्टीपल चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, इसका कॉपी करूंगा। तो दोस्तों कॉपी करने के लिए आपके पास वेरियस ऑप्शंस होते हैं। तो क्या करना है, copy paste, control C control V, आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं इस तरह से। Then आपको जहां पे भी सेट करना है आप वहां पे रख लो। Then फिर से मैं पेस्ट करूंगा ओनली, क्योंकि कॉपी ऑलरेडी मेरा किया हुआ है। Then फिर से मैं पेस्ट करूंगा, कॉपी मेरा ऑलरेडी किया हुआ है। तो इस तरह से आप यहाँ पे सेट कर लेंगे जितना भी आपको चाहिए। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इसका जो अरेंजमेंट है वो प्रॉपर नहीं है, कहीं पे गैपिंग कम ज़्यादा हो सकता है और ये जो है लेफ्ट से इक्वल नहीं है। तो इसको हम कैसे सेट करेंगे, यही सबसे इम्पॉर्टेंट आपकी बात होती है। तो हम लोग इसको सिंपली सेट कैसे करेंगे, तो इसको मैंने क्लिक किया, कंट्रोल को प्रेस करके रखेंगे, then दूसरे ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो वो भी सिलेक्ट हो जाएगा। तीसरे ऑप्शन को क्लिक करें, चौथे ऑप्शन को क्लिक करें। एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि कंट्रोल दबाने के बाद माउस हल्का सा भी ड्रैग नहीं होना चाहिए। अगर आप ऐसा कर देते हैं तो उसका कॉपी बन जाएगा। तो ऐसा अगर हो जाता है तो आप कंट्रोल जेड करके बैक कर लीजिएगा और दोबारा से ट्राई करिएगा उसको सेलेक्ट करने की। बस आपको सिंपली क्लिक करना है और क्लिक छोड़ देना है, क्लिक करना है, क्लिक छोड़ देना है, हो गया। Then इसको करने के बाद कंट्रोल बटन को छोड़ दीजिएगा। और अब सेट कैसे करना है, तो लेफ्ट से मुझे इक्वल करना है। तो मैं सिंपली क्या करूंगा, फॉर्मेट ऑप्शन पे जाऊंगा। फॉर्मेट ऑप्शन में आपके पास अलाइन का एक ऑप्शन होता है। अलाइन का ऑप्शन यहाँ पे है मेरे पास, देख पा रहे हैं आप यहाँ पे। सबसे पहला जो ऑप्शन है अलाइन लेफ्ट। तो जैसे ही मैंने अलाइन लेफ्ट किया, देखिए ये लेफ्ट साइड से पूरा इक्वल हो गया है।
मैं आपको थोड़ा और इसको वेरिएंट करके दिखाता हूं ताकि आपको पूरा प्रॉपर वे में समझ में आए। देखिए अभी जो इसका वेरिएशन है ये बहुत ज़्यादा इधर उधर है, तो हम इसको कैसे सेट करेंगे, तो सिंपली हम लोगों को क्या करना है, कंट्रोल के साथ इसको इस तरह से सिलेक्शन करना है। सिलेक्शन करने के बाद आपको फॉर्मेट पे जाना है, फॉर्मेट में अलाइनमेंट ऑप्शन है, then यहाँ से लेफ्ट कर दिया। तो जैसे मैंने लेफ्ट किया, देख पा रहे हैं आप यहाँ पे ये ऑटोमेटिक क्या हो गया, लेफ्ट साइड से इक्वल हो गया। अब बात आएगी गैपिंग की, तो गैपिंग जैसे मान लीजिए कि इसका गैपिंग कम हो गया है, इसका गैपिंग ज़्यादा हो गया है, तो अब हम सबका गैपिंग को कैसे सेट करेंगे, तो अगेन हमको क्या करना होता है, सिलेक्शन करना होता है। सिलेक्शन करने के बाद आपको फॉर्मेट में जाना है, फॉर्मेट में अलाइन ऑप्शन आएगा। अब ये जो है ये आपका वर्टिकल है, तो यहाँ पे देखिए डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकल, डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली, दो ऑप्शन आपके पास आता है। तो मुझे वर्टिकली डिस्ट्रीब्यूट करना है, मींस कि वर्टिकली आपको अरेंज करना है उसको, कि आप उसको गैपिंग को कैसे सेट करेंगे। तो मैं डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली कर दूंगा। जैसे ही मैं डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली करूंगा, देखिए ये जो है आपका प्रॉपर वे में सेट हो जाएगा, इसका गैपिंग जो है वो ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा जिसका जितना रिक्वायरमेंट है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो गैपिंग होता है वो बेस होगा आपका पहले वाले शेप और लास्ट वाले शेप के अकॉर्डिंग। अगर पहला और लास्ट वाला शेप का गैपिंग आपका जितना है उसके अकॉर्डिंग वो सारे का गैपिंग सेट करेगा। ये हिलने वाला नहीं है, ना ही ये हिलने वाला, ये दोनों अपने प्लेस पर ही रहेंगे, बीच का जो एरिया है वो एडजस्ट होता है। तो इसी चीज़ का ध्यान रखेंगे कि आपको गैपिंग उसके अकॉर्डिंग सेट करना होता है। Then हम बात करेंगे सिमिलर डायरेक्ट ऑप्शन की और दूसरे ऑप्शन की। अब सपोज मान लीजिए कि मैं इस तरह से कुछ एरिया बना रहा हूँ, ठीक है। आप यहाँ से कंट्रोल के साथ भी इसको क्या कर सकते हैं, ड्रैग कर सकते हैं। कंट्रोल के साथ ड्रैग करेंगे तो ऑटोमेटिक डुप्लीकेट बन जाएगा। अब मैं कुछ बार्स का साइज को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, किसी का साइज थोड़ा छोटा कर देता हूँ। यहाँ से भी मैं इसको इंक्रीज डिक्रीज कर सकता हूँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास उसको बड़ा छोटा करने के लिए। अब इस तरह से मैं इसको थोड़ा वेरिएंट कर देता हूँ ताकि आपको प्रॉपर समझ में आए। हो गया। Then इसको मैं सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद अब मुझे टॉप से इसको इक्वल करना है, तो मैं क्या करूँगा, सिलेक्शन करूँगा। सिलेक्शन करके फॉर्मेट पे जाऊंगा, अलाइन पे जाऊंगा और अलाइन टॉप कर दूंगा। जैसे ही अलाइन टॉप किया, देखिए यहाँ पे इसका जो सीक्वेंस है वो परफेक्टली सेट हो गया। अब इसको मुझे अपोजिट करना है, यानी कि मुझे बॉटम से इसको सेट करना है, जैसे ग्राफ वगैरह आप बनाते हैं। तो इसको सेलेक्ट किया मैंने, अलाइनमेंट ऑप्शन पे गया और अलाइन बॉटम कर दिया, तो ये क्या हो गया, बॉटम से सेट हो गया। मुझे सबको मिडिल पे रखना है, तो मैं इस पे जाऊंगा, अलाइन मिडिल कर दूंगा, तो ये इस तरह से मिडिल पे आ जाएगा। तो आपको ये समझना है कि हर एक शेप को आप एडजस्ट कर सकते हैं, मल्टीपल शेप होने चाहिए तभी अलाइनमेंट वर्क करेगा, क्योंकि आप कंपैरिजन करते हैं दो शेप को कि एक शेप दूसरे के अकॉर्डिंग कैसे सेट होगा, वो टॉप से होगा, वो बॉटम से होगा, वो लेफ्ट से होगा, वो राइट से होगा, वो मिडल से होगा, उसको आपको डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली करना है या डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली करना है, वो चीज़ आप सेट कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा इसको डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टल करने की, क्योंकि अब ये जो डेटा है, ये जो आपका शेप है, ये आपका हॉरिजॉन्टली बना हुआ है। तो मैं इसको सिंपली क्या करूंगा, सिलेक्शन करूंगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपका जो गैपिंग है ज़्यादा है, यहाँ पे कम है, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे कम है। तो इसको प्रॉपर कैसे सेट करते हैं, तो सिलेक्शन करके फॉर्मेट में जाएंगे। सिमिलर हम अलाइन ऑप्शन पर जाकर डिस्ट्रीब्यूट क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टली करेंगे। तो डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टली कर दीजिए और यहाँ पे आपका देखिए ये देख पा रहे हैं आपकी इसका जो प्रॉपर डिस्टेंस है वो आपका सेट हो गया है। तो इस तरह से आपको शेप को क्या करना है, एडजस्ट करना है। अब मैं आपको एक टास्क दूंगा जिसके बेसिस पे आपको सबमिट करना है मुझे। तो आपको करना क्या है, तो यहाँ पे ध्यान से समझिए और इस ऑप्शन को भी देखिएगा कि आप क्या करने वाले हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हम कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर बनाएंगे। इसको मैंने मर्ज कर दिया, यहाँ पे मैंने लिखा क्वेश्चन नंबर वन और जो भी मर्ज करेंगे उसका अलाइनमेंट को लेफ्ट रखिएगा। क्वेश्चन नंबर वन मैंने यहाँ पे टाइप किया और यहाँ पे मेंशन कर दिया मैंने which one help to colour the cell background. ठीक है, मैंने एक क्वेश्चन बनाया कि which one helps to colour the cell background। अब सेल के बैकग्राउंड को कलर करने के लिए हम यूज करते हैं किसका, फिल कलर का। तो मैं यहाँ पे अब ऑप्शन दूंगा, मैंने ये क्वेश्चन लिखा। अब ऑप्शन मैं कैसे दूंगा, तो मैं सिंपली क्या करूंगा, एक शेप लूंगा और छोटा सा मैं एक चेकबॉक्स बनाऊंगा। आप थोड़ा जूम कर ले, जूम करके भी आप इसको सेट कर सकते हैं ताकि आपका जो परफेक्शन है वो आए। तो मैं सिंपली थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस छोड़ना चाहूंगा, थोड़ा स्पेस दे दिया मैंने। यहाँ पे पहला मुझे एक चेकबॉक्स बनाना था, then मुझे यहाँ पे क्या करना है, आंसर देना है। तो मैं इतना एरिया लगभग मर्ज कर लेता हूँ और इसको लेफ्ट में रखता हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पे सबसे पहले दिया टेक्स्ट कलर, फिर मुझे ये चीज सेम चाहिए क्योंकि टेक्स्ट कलर को तो मैं इस तरह से ड्रैग करूंगा ये सेम आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे मैं सिंपली चेंज कर देता हूँ फिल कलर, सेल कलर, जो कि कोई ऑप्शन नहीं होता है, बॉडी कलर, ऐसा भी कुछ। चलिए, तो ये हो गया आपका। अब इसको क्या करना है, कंट्रोल होल्ड करके रखिएगा और शिफ्ट दबाइएगा, कंट्रोल शिफ्ट then drag करिएगा। दोस्तों कंट्रोल और शिफ्ट के साथ ड्रैग करने से वो कॉपी भी होगा और इक्वल लेंथ में आएगा, मींस कि आपका जो लेफ्ट पोजीशन है या जो राइट पोजीशन है वो इक्वल मोड पे आएगा। Then मैं फिर से इसको कंट्रोल शिफ्ट के साथ ड्रैग करूँ, then फिर से कंट्रोल शिफ्ट के साथ ड्रैग करूँ। इस तरह से मैंने इसको कर लिया। अब गैपिंग जो है वो आपको क्या करना होगा, सेट करना होगा, फॉर्मेट अलाइन वर्टिकल। तो इस तरह से देख पा रहे हैं आप यहाँ पे ये सेट हो गया। Then मुझे क्या करना है, इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके मैं इसका जो फिल है उसको ब्लैंक कर दूंगा और जो लाइनिंग है उसको मैं थोड़ा ब्लैक कर दूंगा ताकि वो परफेक्ट दिखे। अब मैं इसका इसको हटा देता हूँ ग्रिड लाइन को। देखिए अब यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये आपका एक क्वेश्चन सेट हो गया है और इसको थोड़ा सा कम कर दीजिए, गैपिंग बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह से देखिए ये आपका एक क्वेश्चन आपका रेडी हो गया है।
और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इसमें फिल ऑप्शन है। जब आप इसको प्रिंट करके यूज़र को देंगे तो वो आराम से यहाँ पे टिक आउट कर सकता है। तो आप इस तरह से क्वेश्चंस बना सकते हैं। जैसे आप कोई ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, आपको क्वेश्चनरीज बनाने की रिक्वायरमेंट होती है, या फिर आप कोई स्कूल कॉलेजेस या फिर आप किसी इंस्टीट्यूशंस में वर्क कर रहे हैं तो वहाँ पे क्वेश्चन सेट करने की ज़रूरत होती है। आप कोई रिसर्चर हैं, आप किसी रिसर्च एनालिस्ट वगैरह का वर्क कर रहे हैं तो उसके लिए इसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो वेरियस प्लेसेस पे इसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो आप इस तरह से अपना टास्क जो है वो शेप्स की मदद से कर सकते हैं और उसको आप इस तरह से सेट कर सकते हैं। Then मैं दूसरा जो ऑप्शन आपको बोलूँगा, तो इस तरह से आपको लगभग टेन क्वेश्चंस बनाने हैं, मिनिमम टेन क्वेश्चंस बनाने हैं। और सारे जो टेन क्वेश्चंस होंगे वो एक्सेल से रिलेटेड आप कुछ भी दे सकते हैं या फिर आप कोई भी क्वेश्चन बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो एक्सेल से होने चाहिए। आप जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस बनाइए, आप किसी भी क्वेश्चंस को यहाँ पर पुट करिए जिसमें चार ऑप्शन होने चाहिए। इस तरह से आपको बॉक्सेस बनाने हैं और क्वेश्चन लिखना है। फिर क्वेश्चन नंबर टू, then फिर बनाएंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, then फिर बनाएंगे। तो इस तरह से आपको बनाना है दस क्वेश्चन। Then आपका जो नेक्स्ट टास्क है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये जो टास्क है ये आपको नेक्स्ट जो हम सेशन देखेंगे उसमें आपका काम आने वाला है, तो इसको ध्यान से समझेंगे। आपको यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे सिंपली क्या करता हूँ, कुछ शीट्स बनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं चार शीट लूँगा और यहाँ पे मैं लिखा सेल्स रिपोर्ट, ओके। Then यहाँ पे जो सेल्स रिपोर्ट है वो क्वार्टर वन का है, यहाँ पे जो सेल्स रिपोर्ट है वो क्वार्टर टू का है, यहाँ पे जो सेल्स रिपोर्ट है वो क्वार्टर थ्री के लिए और यहाँ पे जो सेल्स रिपोर्ट है वो क्वार्टर फोर के लिए। तो मेरे पास चार क्वार्टर का क्या है डिटेल्स मुझे यहाँ फिलअप करना है, ओके। तो मैं सिंपली क्या करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे बटन बनाऊंगा। शेप में मैं गया और एक राउंडेड रेक्टेंगल मैंने लिया और मैं सिंपली इस तरह से क्या करूँगा, एक बटन बनाऊंगा, ओके। Then मैंने आपको बताया था कि आपको क्या करना है, कलर चूज करना है और इफेक्ट्स वगैरह होते हैं। तो इफेक्ट्स में जाइए, प्रीसेट में जाइए और यहाँ से सेकंड वाले ऑप्शन को ले लीजिए। तो ये देखिए बटन का बहुत ही अच्छा लुक ये शो कर देगा साइन इन के साथ आपका। आप कलर को चेंज कर सकते हैं, आपको जैसा कलर चाहिए आप कलर कॉम्बो अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो भी आपका फेवरेट कलर है आप उसको चूज कर लें। Then आपको इसको क्या करना है, ड्रैग करना है। तो मैंने अभी बताया कि कंट्रोल दबाएंगे तो आप कॉपी कर सकते हैं, लेकिन शिफ्ट दबाएंगे तो देखिए जैसे ही मैं शिफ्ट दबा रहा हूँ ये ऑटोमेटिक इक्वल पे चला जा रहा है। मैं अभी कंट्रोल दबाया हुआ हूँ और मैं जैसे ही शिफ्ट दबाया ये देखिए ऑटोमेटिक घसक गया। It means कि शिफ्ट के साथ वो क्या हो रहा है, ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। गैपिंग आपको वहां से सेट करना होगा बाद में।
Then मैंने इसको शिफ्ट के साथ ड्रैग किया, then मैंने इसको शिफ्ट के साथ ड्रैग किया। ओके, तो इस तरह से सेट कर लिया। मैं गैपिंग को थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ क्योंकि लगभग सेम है, बस थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो वर्टिकली मैंने सेट कर दिया, हो गया। मैंने चार बटन इसलिए बनाया क्योंकि मुझे चार क्वार्टर में यहाँ से मूव करना है, तो मैं चार बटन बना लिया। अब इसके अंदर टाइप कैसे करेंगे, तो टाइप करने के लिए आपके पास टेक्स्ट बॉक्स होता है, तो इसको सिलेक्ट करना है, फॉर्मेट पे जाना है, टेक्स्ट बॉक्स का ऑप्शन आएगा, या फिर आप सिंपली राइट क्लिक करेंगे तो एडिट टेक्स्ट का ऑप्शन आएगा। दोनों में से जो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है वो आप यूज कर सकते हैं। तो आप एडिट टेक्स्ट कर लें राइट क्लिक करके, आ गया। यहाँ पे मैं सिंपली लिख देता हूँ क्वार्टर वन, हो गया। इसको क्लिक करके मैं क्या करूँगा, सेंटर कर दूंगा ताकि ये बीच में आ जाए। अब ये जो क्वार्टर वन है इसको मैं सिंपली क्या करूँगा, सेलेक्ट कर लूँगा, इतना एरिया कॉपी कर लिया मैंने, और इस पर राइट क्लिक करके एडिट करूँगा, पेस्ट करूँगा, टू लिख दूंगा, सेंटर कर दूंगा। इस पर क्लिक करूँगा, एडिट करूँगा, सॉरी एडिट करूँगा, पेस्ट करूँगा, थ्री लिखूंगा, सेंटर करूँगा। फिर इस पर क्लिक किया, right click, edit, paste, four number, centre. तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, चार क्वार्टर का बटन बना लिया है। ओके, अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, तो ये आपका क्या है कि सेल्स रिपोर्ट है, तो मैं यहाँ पे इसको मर्ज कर देता हूँ और मैं एक बड़ा बटन बनाऊंगा, कोई भी आप ले सकते हैं, थोड़ा अलग मैं सोच रहा हूँ, इसको ले लेता हूँ। आप कोई भी डिज़ाइन यहाँ से चूज़ कर सकते हैं जो भी आपका डिज़ाइन का रिक्वायरमेंट है, और बहुत सारे डिज़ाइन में आपको थ्री डी लुक नहीं मिलेंगे तो उसके अकॉर्डिंग ही शेप लीजिएगा। जैसे कि ये मैंने लिया तो यहाँ पे थ्री डी लुक है इसका, तो मैंने ये ऑप्शन ले लिया। ओके, और इसका जो कलर है मैं थोड़ा सा ऑरेंज रखूँगा। चलिए right click, edit, sales report, और मैं इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा। जो टेक्स्ट है मेरा उसका मैं राइटिंग थोड़ा चेंज करूँगा ताकि उसका जो लुक है वो ज़्यादा अट्रैक्ट होकर आए, और थोड़ा बोल्ड फॉन्ट रखिए क्योंकि बोल्ड फॉन्ट से क्या होगा वो <laughs> क्लियर आपका विजिबल होता है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बहुत सारे बोल्ड फॉन्ट के बारे में बताया है, तो आप कोई भी बोल्ड फॉन्ट यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये सेट कर दिया। ओके, अब मुझे क्या करना है कि ये जो सेल्स रिपोर्ट है इसको कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, फिर इसमें कॉपी करिए, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। इस तरह से आपको सब पे पेस्ट कर लेना।
ठीक है, तो इस तरह से आपको ये बनाना है और आप quarter one, quarter two, quarter three इस तरह से एक शीट बनाएंगे। ये आपको अलग से न्यू फाइल बनाना है फ्रेंड्स। आपको प्रैक्टिस शीट इससे रिलेटेड जो है ये आपको रेडीमेड बनी हुई मिलेगी, ओके। लेकिन आपको एक न्यू फाइल बनाना है। नेम लिख दीजिएगा असाइनमेंट अरेंजमेंट शेप्स और फाइल नंबर वन, उसके बाद फाइल नंबर टू बनेगा। पहला फाइल में आपको क्वेश्चंस बनाने हैं, लगभग दस क्वेश्चंस जो कोई भी टॉपिक से रिलेटेड होंगे। दूसरा जो आपका फाइल होगा, एक और फाइल बनाइएगा फाइल टू, उसमें आपको क्या करना है, सेल्स रिपोर्ट लिखना है, quarter one, quarter two, quarter three, quarter four लिखना है। Then आपको चार शीट और बनाने हैं जिसमें हर शीट में ये नेम रहेगा। ये करने के बाद आपको फाइल थ्री बनाना है। फाइल थ्री में आपको फिर से सेल्स रिपोर्ट लिखना है। अब उसमें क्वार्टर वाइज नहीं होगा, उसमें मंथ वाइज होगा, यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तीन तीन का पैनल बनेगा। मीन्स यहाँ पर जनवरी, then यहाँ पे फरवरी, then यहाँ पे मार्च, फिर आपका इस तरह से लाइक वाइज आपका जाएगा। और यहाँ पर फिर जनवरी sheet, February sheet, March sheet, April, May, June, July, इस तरह से ट्वेल्थ तक रहेगा। और आपका पहला जो जनवरी होगा उसमें सेल्स रिपोर्ट लिखिएगा, जनवरी टू में सेल्स रिपोर्ट, तो ये कॉपी पेस्ट करना है। इस तरह से आपको शीट रेडी रखना है, क्योंकि जो हम हाइपर लिंक पढ़ने वाले हैं, जो हम बटनिंग पढ़ने वाले हैं, उसमें हम सीखेंगे कि हम कैसे स्विचिंग करते हैं डायरेक्ट बटन के थ्रू, तो वो आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस प्ले करेगा, तो इसलिए आप उसको अच्छे से समझ लेंगे। ओके, तो इस तरह से आपको ये टास्क करना है और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप मुझसे ज़रूर डिस्कस करें। So thank you very much, happy learning.